Hi friends, welcome to my channel MediHut. And आज हम रिव्यू करेंगे मायोटॉप डेढ़ सौ एम जी टैबलेट के बारे में। क्या इसके यूज़ हैं, क्या डोज हैं एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें एंड सब्सक्राइब भी कर लें। बात करते हैं मायोटॉप की, जो कि इसका ब्रांड नेम है एंड कंपनी की बात करें हम तो ये जोडेंटिस कंपनी द्वारा बनाई जाती है और ये काफ़ी सारे ब्रांड नेम से भी आपको मार्केट में मिल जाएगी, जैसे कि टोलीफास्ट डेढ़ सौ एम जी के नाम से आती है जो कि ल्यूपिन कंपनी द्वारा बनाई जाती है, या टोल फ्री द्वारा भी एक टोल फ्री एक ब्रांड नेम है जो कि ज्यूडिस कैडिला द्वारा बनाया जाता है। एंड अब बात करते हैं इसके अंदर कंपोजिशन के बारे में कि इसके अंदर साल्ट क्या पाया जाता है। तो इसके अंदर साल्ट जो पाया जाता है वो टोलीपेरिसोन पाया जाता है, टोलीपेरिसोन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है जो कि डेढ़ सौ मिलीग्राम में पाया जाता है। एंड एम आर पी की बात करें हम तो ये आपको एक सौ पचास रुपये के आसपास की दस टैबलेट मिल जाती है। एंड अब बात करते हैं इसके यूज़ के बारे में कि इसका यूज़ डॉक्टर किन किन सिचुएशन में करता है। टोलपिसैरिन का यूज़ जो है डॉक्टर ज़्यादातर मसल्स रिलैक्सेशन में करता है और इसका इस्तेमाल हड्डियों, मांसपेशियों या जोड़ों में होने वाले तेज़ दर्द या मास्कोस्केलेटन पेन में भी किया जाता है। टोलीस्पेरिन हाइड्रोक्लोराइड क्या करता है, ये सेंट्रल नर्वस सेल जो आती हैं उनको आराम देता है, जिससे कि बॉडी में पेन थोड़ा कम होता है। एंड बात करते हैं इसके और क्या-क्या काम हो सकते हैं। इसका एक सबसे अच्छा यूज़ ये है कि सेंट्रल पोस्ट स्ट्रोक को भी रोकता है और नर्व, नर्व लिथियोरिज्म को भी रोकता है और पेन रिलैक्सेशन में सहायता प्रदान करता है। अब बात करते हैं इसके वर्क की कि ये काम कैसा करता है। जब ये टोलपिसेरोजोन जो है हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो ये क्या करता है, ये हमारे शरीर के अंदर की ताकत को कम किए बिना मांसपेशियों के जकड़न या ऐंठन को दूर करने के लिए ब्रेन और स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड से सेंट्रल नर्व को सेल को आराम करवाता है, जिससे कि हमें धीरे धीरे बॉडी में रिलीफ मिलने लगता है। एंड बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट कोई इतने ज़्यादा होते नहीं हैं, पर अगर आप ज़्यादा इसकी ओवरडोज ले लेते हैं जब भी कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं, या सौ में से केवल पाँच परसेंट या दस परसेंट लोगों को में ही साइड इफ़ेक्ट आते हैं। जैसे कि इसके अंदर क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, थकान हो सकती है, मुंह में सूखापन हो सकता है, या उल्टी या पेट में दर्द भी हो सकता है। एंड अब बात करते हैं हम इसके डोज के बारे में कि इसकी डोज कितनी कितनी लेनी चाहिए। पहले तो ये according to age and according to weight के हिसाब से दी जाती है। जब भी आप इस दवाई को लें पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें एंड उसके बाद ही ये लें। वैसे जनरली डॉक्टर इसको सुबह शाम लिख सकता है अगर ज़्यादा पेन है तो उन सिचुएशन में डॉक्टर सुबह शाम लिख सकता है, अगर नॉर्मल है तो ये डॉक्टर आपको एक टाइम भी दे सकता है। तो इसलिए जब भी आप इस दवाई को लें तो पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें एंड उसके बाद ही लें। I hope you like this video. Thank you for watching this video.